हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका इस चैनल पर। मेरा नाम है ROHIT SINGH और आज हम बात करेंगे एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टेक्निक या स्ट्रैटेजी जिसका नाम है क्लीन योर रूम। और हम बात करेंगे Jordan Peterson, जिन्होंने इस चीज़ को बहुत हाईलाइट किया और हम सबके सामने लाए। और मैं भी पर्सनली मानता हूँ कि जो उन्होंने कहा वो सच है। और अगर आप लाइफ में प्रोग्रेस करना चाहते हो, बेटर बनना चाहते हो, तो आपको ये स्ट्रैटेजी अपनानी पड़ेगी। ये रिच मैन स्ट्रैटेजी है, रिच philosophy स्ट्रैटेजी। तो आओ शुरू करते हैं। देखिए, Jordan Peterson का कहना है कि जब हम रूम क्लीन करते हैं तो ना हम सिर्फ एक ऑब्जेक्ट्स या उनको क्लीन नहीं करते हैं, हम अपने माइंड को ऑर्गेनाइज करते हैं, हम अपने वी कंट्रोल हमारे thoughts और इमोशंस को भी कंट्रोल करते हैं। क्योंकि देखिए, माइंड को डायरेक्टली कंट्रोल करना मुश्किल है, लेकिन अगर हम आउटसाइड अपने इन्वायरमेंट को कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे तो हमारा माइंड इनडायरेक्टली कंट्रोल होगा। फॉर एग्जाम्पल, मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ आपके सामने। दो रूम्स हैं, एक रूम जिसमें क्लटर है, हर जगह पेपर्स हैं, बुक्स हैं, और एक जगह बिल्कुल ऑर्गेनाइज्ड है, जैसे आप पिक्चर में देख सकते हो। मैं चाहता हूँ आप इमेजिन करो किस साइड में आपका माइंड बेटर काम करेगा, कहाँ आपकी प्रोडक्टिविटी हाई होगी। एक अनक्लीन, अनऑर्गेनाइज्ड, अनसिस्टमेटिक रूम में, जहाँ एक clean, organised, neat and clean room है, ऑब्वियसली क्लीन रूम में, वहाँ आपकी प्रोडक्टिविटी, आपका कंसंट्रेशन हाई होगा। तो ये एक स्ट्रैटेजी है। आमतौर पर हम सीखते नहीं है कि रूम को कैसे ऑर्गेनाइज करना, ये भी एक सिस्टम है। और जो इंसान इस सिस्टम को समझने लग जाता है, सीखने लग जाता है, ये एक प्रोसेस को समझने लगता है, तो उसकी लाइफ बेटर होने लग जाती है। ये एक रिच philosophy स्ट्रैटेजी है। अगर आप अमीर बनना चाहते हो, रिच सक्सेसफुल बनना चाहते हो, तो आपको इस स्ट्रैटेजी पे ध्यान देना पड़ेगा। आपको मैं एक टेक्निक आज बताना चाहूँगा, पुट लेबल्स। लेबल्स क्या होता है कि आप सपोज, अब आपका सवाल होगा कि हम कहाँ से शुरू करें, कैसे शुरू करें क्लीन रूम करना। देखिए, पहले आपके पास ऑलरेडी जैसे आपका जो रूम है, जहाँ start from wherever, start from the place where you are at, मतलब जो भी है आपके पास, whatever you have, start from there. जहाँ जहाँ पर हो आप, जो भी चीज़ है, जैसा भी रूम है, वहाँ से स्टार्ट करो। आपके पास ऑलरेडी अगर अलमीरा है, टेबल है, चेयर है, बेड है, वहीं से शुरू करो और कोशिश करो start from, try to create, try to start from nothing and do something. मतलब डू समथिंग फ्रॉम नथिंग, मतलब कुछ क्रिएटिविटी और इमेजिन करने के लिए। सपोज आप पुअर हो, आप गरीब हो, आपके पास ज़्यादा नहीं है, लेकिन जो है वहाँ कोशिश करो कि अपनी क्रिएटिविटी से उसको कैसे बेटर ऑर्गेनाइज और सिस्टमेटिक बनाए। ठीक है, जैसा भी आपका जो टेबल चेयर है, कोशिश करो अपने क्लोथ को कैसे सेट कर सकते हो, मतलब जो भी एरिया, जितने भी जगह आपके पास है, कोशिश करो उसको कैसे बेटर हम यूटिलाइज कर सकते हैं।
अभी एक स्ट्रैटेजी जो मैं इस वीडियो में बताना चाहूँगा वो है आप लेबल्स। अगर आप सपोज़ आपने सपोज़ अपना जो जो जगह थी उसमें आपने जैसे टेबल है, टेबल पे क्या क्या चीज़ है वो आपने डाल दी, अपने कपड़े जहाँ रखने की जगह थी वहाँ रख दिए, आपने अपना बेड अच्छा बना दिया, ब्लैंकेट उसको क्लोज़ कर दिया। अब आपने लेबल्स लगाने हैं। लेबल्स मतलब जैसे एग्जांपल में हेयर लेबल, जैसे आपने देखा होगा बड़े बड़े होटल्स, रेस्टोरेंट, उधर डस्टबिन में लिखा होता है गार्बेज, समझ रहे। जैसे अगर हम एक सिंपल सी एग्जांपल है, सपोज आप कहीं जा रहे हो किसी रास्ते पे तो वहाँ सिग्नल्स होते हैं, वहाँ लैंडमार्क लिखे होते हैं कि ये जगह है, ये स्ट्रीट नेम है। अगर सपोज लैंडमार्क ना हो तो मुश्किल हो जाएगा आपको उस डेस्टिनेशन तक पहुँचना। वैसे ही अगर आप जहाँ जो भी जगह आपने जो चूज़ की है उस पर लेबल कर दो कि हमने मैंने ऑलरेडी वहाँ रखना है, क्योंकि एक दिन क्लीन करना को क्लीन नहीं कहते। अगर आपने सिस्टम करना चाहिए वो रिपीटेटिव होना चाहिए, वो सिस्टम हर दिन रिपीट हो सके और सेम रिपीट हो सके, तब उसको हम सिस्टम कह सकते हैं। तो आपने जैसे आपने हेयर, अपना क्लोथ्स, गार्बेज, लॉन्ड्री, उसके आप मार्क लेबल्स बना के मार्क कर दो और वहीं कोशिश करो जहाँ लेबल बनाया है वहीं आपने चीज़ें रखनी है। और इसको टाइम लगता है, दिस इज़ अ प्रोसेस. और जैसे जैसे आप इस प्रोसेस में रहते हो, आप इसको रिपीट करते हो, तो आप ऑर्गेनाइज बनने लगते हो, आप उस चीज़ को बेटर बेटर आप उसको अंडरस्टैंड करते हो और आप सिस्टम को हर दिन मॉडिफाई करते हो और अपडेट करते हो और बेटर बनाते हो। ये टाइम के साथ बेटर बनता है, एक दिन का गेम नहीं है। देखिए ये जो स्ट्रैटेजी है क्लीन योर रूम, ये बहुत सिंपल लगती है, it is simple but it is not easy. इसमें टाइम लगता है और अगर आप इस सिस्टम को समझ लेते हो तो आप नेक्स्ट सिस्टम पे जा सकते हो। आप अपने जहाँ आप टेबल पे जहाँ स्टडी काम करते हो वहाँ भी ऑर्गेनाइज, फिर जो आप काम कर रहे हो, जो जिस गोल को अचीव करना चाहते हो वहाँ भी सिस्टम कर सकते हो, क्योंकि एक स्किल है। You are developing your skill of organising. Organisations कैसे काम करती हैं, ऐसे ही छोटे छोटे सिस्टम्स को आप क्रिएट और करने लग जाओगे तो आप बड़े बड़े सिस्टम्स को भी हैंडल कर पाओगे। तो रिच मैन पुअर मैन का मतलब है रिच मैन सिर्फ ऐसे रिच नहीं होता पैसे से, उसके पास जो फिलॉसफी होती है, जो टेक्निक्स होती है, जो जीने का तरीका होता है, वो रिच मैन वाला होता है, वो सक्सेसफुल होता है, उसका Attitude Positive होता है। रिच मैन और पुअर मैन में यही अंतर है, रिच मैन के पास रिच मैन फिलॉसफी है, सोच है, और पुअर मैन के पास पुअर मैन फिलॉसफी। पहले माइंडसेट आता है फिर टूल्स के सेट। माइंडसेट होगा तो टूल अपने आप आ जाएगा आज के टाइम पे। देखिए हर सेकंड हम एक चाल चल रहे हैं, लाइफ एक चेस की तरह है, और अगर आप गलत चाल चलोगे तो उसका आपको रिजल्ट भुगतना पड़ेगा कर्म सिद्धांत के अकॉर्डिंग। जो भी आप चाल चल रहे हो उसका रिजल्ट आपको मिलेगा, इसलिए सोच समझ के चाल चले।
और अगर आप सोचते हैं कि यार हम मेरे में शक्ति नहीं है, मैं मैं कैसे करूँ, पता तो है लेकिन कर नहीं पाता, तो जिस धर्म में भी आप हो उससे कोशिश करो कनेक्ट करने की, स्पिरिचुअली आत्मिक तौर से शक्ति लेने की, ताकि आप स्ट्रांग बन सको और काम कर सको। परमात्मा की हेल्प लो। देखिए, दो मेरे जो कोट हैं जो मेरे को बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत सही लगते हैं। Life is a philosophy, if your philosophy don't match to reality change your philosophy. अगर आपकी जो philosophy है Life की, जो परसेप्शन, अगर वो reality से नहीं मैच कर रही तो अपनी philosophy को बदलो, क्योंकि हम reality को नहीं बदल सकते। जैसे चेस है, अब आप चेस को तो नहीं बदल सकते ना, लेकिन अगर आप गेम, आपकी philosophy खेलने की गलत है तो उस philosophy को बदलो और सीखो। Life is a game and if you do, if you are losing it, don't blame God for your failure, rather start learning how to play. अगर आप गेम खेल रहे हो, Life एक गेम है, और अगर आप हार रहे हो, आप फेलियर हो रहा है, आपको finance, आपका पैसा, आप गरीबी में जा रहे हो, तो कहीं ना कहीं आपकी जो अप्रोच है उसमें गलती है। समझना पड़ेगा कैसे अप्रोच करें। इसमें भगवान को दोष मत दो, आप गेम सीखो। जैसे फॉर एग्जांपल चेस, अगर आप चेस में हारते हो तो इसका ये मतलब थोड़ी कि भगवान की गलती है, इसका ये मतलब है कि आपकी कहीं ना कहीं गेम की जो स्ट्रैटेजी थी वो वीक थी। तो आप गेम को सीखो, जैसे जैसे आप सीखोगे आप बेटर बनोगे गेम में। होप आपको ये वीडियो समझ आए और आपकी जो स्ट्रैटेजी समराइज में जो स्ट्रैटेजी है कि क्लीन योर रूम, इसका ये है सिंपल है, लेकिन इससे हम ऑर्गेनाइज करना सीखते हैं Life को, हम प्लान करना सीखते हैं, और जब आप ये करने लगोगे तो आपकी Life बेटर होने लगेगी। तो यही है, सो क्लीन योर रूम। और आज हमने सीखा है लेबल्स, लेबल्स डालो और वहाँ से शुरू करो जहाँ से, start from wherever you are, जहाँ पर भी हो वहीं से आप स्टार्ट करो। Thank you so much.